जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? हम लोग REMAINDER THEOREM के वो बेसिक सवाल आज पढ़ने वाले हैं। हालांकि REMAINDER THEOREM का इंट्रोडक्शन हम लोगों ने एक पिछले, अ, क्लास में कर लिया था, तो आज हम लोग उस चीज को डिटेल में पढ़ने वाले हैं। लेकिन उससे पहले एक स्लोगन कि सपनों को पाने के लिए समझदार नहीं पागल बनना पड़ता है। आप, हमने देखा है बहुत सारे बच्चों को कि मैथ्स भी वो जीएस की तरीके से पढ़ते हैं और कहीं ना कहीं ये कमजोरी उनको सिलेक्शन से काफी दूर रखती है, ये कमी, क्योंकि जब से साधन सुलभ हो गए हैं साधना दुर्लभ हो गई है। अब आपके पास बहुत सारे साधन है, इतना मटेरियल है यूट्यूब पर पढ़ने के लिए कि आप बहुत सारी चीजें पढ़ सकते हैं, लेकिन मैथ्स अभी भी आप जीएस के तरीके से पढ़ते हैं। मैथ्स लगाते वक्त आपके हाथ में कॉपी पेन नहीं है तो मैथ्स का पढ़ना बेकार है। आप एक सवाल हम करें तो दूसरा सवाल वीडियो पॉज करके आपको करना है। तो ये पागलपन होना बहुत जरूरी है। जब तक ये पागलपन नहीं होगा सफलता आपसे काफी दूर रहेगी। बात समझ गए? चलो स्टार्ट करते हैं। देखो, सबसे पहले तो ये जानो REMAINDER THEOREM में हम लोग क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। REMAINDER THEOREM अपने आप में काफी अच्छा, अ, पॉइंट है, अच्छा, अ, सेशन है, अ, पढ़ने के लिए, और इसमें बहुत सारी चीजें आती हैं यदि हम अच्छे से चीजों को पढ़ें तो। सबसे पहले बेसिक, देखिए पिछली क्लास में हमने बेसिक पढ़ाया था आपको और उसमें बताया था आपको कि पॉजिटिव और निगेटिव रिमाइंडर के बारे में, कि पॉजिटिव और निगेटिव रिमाइंडर्स क्या होते हैं, ये चीजें हम लोगों ने देखी थी, ठीक है। इसके बाद मॉडुलरिटी, मॉडुलरिटी का इंट्रो हम लोगों ने लिया था, लेकिन आज हम लोग उसको डिटेल में पढ़ेंगे मॉडुलरिटी के सवाल। आज हो सकता है या फिर नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पढ़ लें। और टाइप टू में बाइनो, अ, बाइनोमियल थ्योरम पढ़ने वाले हैं, टाइप थ्री में हाफ फॉर्मेट पढ़ने वाले हैं, टाइप फोर में Wilson theorem, concept of cyclicity, इसके बाद Euler theorems and totient concept क्या होता है, ये अलजेब्रिक एक्सप्रेशन के अंतर्गत आप ये पढ़ने वाले हैं। फिर चाइनीज रिमाइंडर थ्योरम पढ़ेंगे, फैक्टर थ्योरम पढ़ेंगे और बाद में सब सारे सारी थ्योरम्स को मिक्स कर देंगे और वहां से स्पेशल क्वेश्चंस बनाएंगे कि मिक्सअप, अ, अ, कैसे पहचानेंगे कि कौन सा सवाल किस थ्योरम से बेस्ट रहेगा। ये सारी चीजें हम लोग पढ़ने वाले हैं, वो भी इत्मीनान के साथ, ठीक है। जल्दबाजी कहीं कुछ नहीं है, बहुत ही आराम आराम से पढ़ेंगे, एक चीज, एक एक चीज को, एक एक थ्योरम को बहुत ही आसान, अ, शब्दों में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। चलो अब बात करते हैं यहां पर सवाल की। तो सबसे पहले आज की क्लास में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, आज की क्लास में बेसिक क्वेश्चंस और मॉडुलरिटी के क्वेश्चंस हो सकता है देख लेंगे, लेकिन सबसे पहले तो आप पे डिपेंड करेगा कि आप कितना समझ पा रहे हो, कि कितना आपको आ रहा है, ठीक है। तो पॉजिटिव एंड रिमाइंडर थ्योरम, अ, के कुछ सवाल और इसमें और अच्छे सवाल क्या बन सकते हैं, दो हज़ार ग्यारह के SSC के एग्जाम में किस तरह के सवाल बनते थे, बेसिक कॉन्सेप्ट पे कैसे सवाल बनते थे, वो चीज हम आज देखेंगे, ठीक है। चलो तो सम बेसिक प्रॉब्लम्स यहां से देखने वाले हैं हम लोग। तो पहले सवाल आपके सामने है, इसमें तीन सवाल हमने रखे हुए हैं कि find out the remainder of these, ठीक है। यहां से तो सबसे पहले तो तीन सवाल हैं ये, तीन सवालों से हम लोग बेसिक स्टार्ट करेंगे। इसमें हमें रिमाइंडर बताना है। तो आप अभी तक क्या करने वाले थे कि इन दोनों नंबर्स को ऐड करते और ये कितना आता, नौ सात सोलह छप्पन, छप्पन बटे पांच। अब छप्पन बटे पांच आ गया, यानी कि पांच का जब भाग आप छप्पन में लगाओगे तो सभी को पता है ग्यारह बार जाएगा, पचपन आएगा, रिमाइंडर कितना बचेगा, एक रिमाइंडर बचेगा। ये बात तो आप जानते ही हो, एक रिमाइंडर बचेगा। अब आप यहां से नई चीज क्या सीखने वाले हो, यदि आप इन दोनों को ऐड करके पांच से भाग लगाओगे आ तो गया छप्पन, लेकिन आप इसी तरीके से जो आपका आंसर रिमाइंडर एक आया है इसको दूसरी तरह से कैसे निकाल सकते हो ये जानो, दूसरी तरीके से किस तरह से ये सवाल मतलब लग सकता है ये जानो, ठीक है। सबसे पहले तो आप पांच का भाग जब सत्ताईस में लगाओगे तो रिमाइंडर यहां से कितना मिलेगा, प्लस टू मिलेगा, मिलेगा ना। अब इसके बाद जब आप उनतीस में लगाओगे तो पच्चम पच्चीस पांच बार चला जाएगा, यहां से रिमाइंडर कितना बचेगा, चार मिलेगा। बीच में साइन किसका है, प्लस का, तो आप भी रिमाइंडर के बीच में भी साइन किसका लगा दो, प्लस का। तो अब चार दो कितना हो जाएगा, छह, छह बटे पांच। अब आप तो जानते हो कि रिमाइंडर पांच से कम ही आएगा, तो फर्दर एक बार डिवाइड कर दो, तो यहां से रिमाइंडर बताओ कितना आएगा, जब पांच का भाग छह में लगाओगे तो रिमाइंडर आ जाएगा एक। ये बात आप समझ रहे हैं, यानी कि इंडिविजुअल आप नंबर्स का रिमाइंडर निकालेंगे। सेकंड नंबर सवाल आप देखिए, ये काफी अच्छा सवाल है। देखिए यहां पर यदि हम पॉजिटिव रिमाइंडर निकालें, मैंने आपको बताया था दो तरह के रिमाइंडर होते हैं, एक पॉजिटिव दूसरा निगेटिव रिमाइंडर। तो ये अड़तीस है, माइनस का अड़तीस है, तो आप जानते हो चार अट्ठे कितना होता है, बत्तीस, चार अट्ठे बत्तीस, मतलब आठ चौको बत्तीस, आठ का भाग लगाओगे अड़तीस में कितनी बार जाएगा, चार बार, पांच बार चालीस ज्यादा हो जाएगा। तो हम ये हमने कहा कि यदि आप आठ का भाग अड़तीस में लगाएंगे जनाब, चार बार जाएगा, बत्तीस आएगा, रिमाइंडर बताओ कितना बचा, छह। आप यहाँ रिमाइंडर लिखोगे छह, और ये छह जो रिमाइंडर आया है वो किसका आया है, वो प्लस का आया है, क्योंकि आपने अड़तीस से बत्तीस को घटाया है इसलिए प्लस का बचेगा छह। ये बात आप समझ रहे हो, ये जो छह रिमाइंडर आएगा ये प्लस का आएगा। अब आपको ध्यान देना है, ये वाला माइनस और ये वाला प्लस जब मल्टीप्लाई होंगे तो क्या आएगा, माइनस आएगा। कितना आएगा, माइनस आएगा, माइनस का छह बटे आठ आएगा। लेकिन आप ये बात जानते हो कि फाइनल जब हम आंसर देते हैं तो पॉजिटिव आंसर देते हैं, जब हमारा फाइनल आंसर आता है तो पॉजिटिव आता है, तो इसको पॉजिटिव कैसे बनाएं, ये आठ माइनस छह कर देते हैं तो कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। अब मुझे बताओ इसका आंसर कितना है, दो, और ये दो किसका है, प्लस का, इसलिए इसका इस रिमाइंडर कितना होगा, दो होगा। ये बात आप समझ गए। चलो इसी तरह से मान लेते हैं यदि मैं इसका निगेटिव रिमाइंडर निकालता, इसका यदि निगेटिव रिमाइंडर निकालता तो 38 ना होकर ये कितना होता, 40। यदि ये नंबर 40 होता तो 38 से कितना कम है, 38 से ये 2 कम है, तो यहां पर रिमाइंडर आपको निगेटिव मिलेगा माइनस टू। अब आपको देखने वाली बात, समझने वाली बात यह है कि ये माइनस और ये माइनस मल्टीप्लाई हो जाएंगे, माइनस माइनस कितना होता है, प्लस। अब यहां से आपको डायरेक्ट क्या मिल जाएगा, प्लस का 2। दोनों तरह से आंसर सेम आएगा, चाहे आप पॉजिटिव रिमाइंडर निकालें चाहे नेगेटिव रिमाइंडर निकालें, आंसर पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब हमें देखना यह है कि पॉजिटिव रिमाइंडर से हम छोटा नंबर निकाल लेते हैं रिमाइंडर के फॉर्म में या निगेटिव रिमाइंडर से। अब आप इस सवाल को देखिए, देखिए 25 से भाग लगाना है। मैं आपको एक बात बता दूं, जब भी आपको 5, 25, 125 से भाग लगाना हो तो आप अच्छे से जानते हो 5 की पावर 1 कितना होता है 5, 5 की पावर 2 कितना होता है 25, 5 की पावर 3 कितना होता है 125। बच्चे मेरे, आपको जब भी 5 से भाग लगाया हो, लगाना हो और रिमाइंडर निकालना हो तो आप लास्ट का सिंगल डिजिट देखा करो, लास्ट का आप सिंगल डिजिट देखा करो। जब भी आपको 25 से भाग लगाना हो किसी नंबर में, जैसे इसमें 25 का भाग लगा है और आपको रिमाइंडर निकालना है तो आप लास्ट के 2 डिजिट देखेंगे, उस नंबर के लास्ट के 2 डिजिट देखेंगे। उसी तरह से जब आपको 125 से यदि किसी नंबर भाग लगाना हो और फिर रिमाइंडर फाइंड करना हो तो लास्ट के 3 डिजिट देखेंगे। बात समझ रहे हो, किसके लास्ट के टी-, 3 डिजिट देखेंगे, उस नंबर के लास्ट के 3 डिजिट जिसमें भाग लगा हो इन नंबर्स का। क्लियर? चलो इसी तरह से 2 में भी चलता है फंडा, इसी तरह से 2 में भी फंडा। जैसे मान लीजिए किसी भी संख्या में 2 का भाग लगाओ, 2 का भाग लगाओ, ठीक है, तो 2 की पावर 1 कितना होता है, 2 की पावर 1 तो आप जानते ही 2 होता है, 2 की पावर 2 कितना होता है 4 होता है, 2 की पावर 3 कितना होता है 8 होता है, 2 की पावर 4 कितना होता है 16 होता है। तो इस तरह से आप इस बात को समझ सकते हो कि यदि हमें किसी भी नंबर में 2 का भाग लगा हो, आप सिर्फ और सिर्फ उस नंबर के लास्ट का जो सिंगल डिजिट है उसमें भाग ले दे दो और रिमाइंडर मिल जाएगा। बात नहीं समझे? जैसे मान लीजिए आपके पास कोई ये नंबर लिखा है, इसमें 2 का भाग लगा, लगाया गया है और आप पूछ रहे हैं कि जब 2 का भाग लगता है इस संख्या में तो शेषफल बताओ, तो आपको क्या करना है, आपको सिर्फ और सिर्फ ये 5 उठा लो, सिंगल एक डिजिट उठा लो, इसमें 2 का भाग लगाओगे यानी कि 2 भागित 5 करोगे तो बताओ रिमाइंडर कित-, कितना आएगा, एक रिमाइंडर आ जाएगा। बात समझ रहे हो? ऐसे ही मान लीजिए आपके सामने कोई संख्या लिखी है, ये आपके सामने कोई नंबर लिखा है, ठीक है, ये कोई नंबर लिखा है और इसमें भाग कितने का लगा है, 4 का भाग लगा है। यदि इसमें भाग 4 का लगा है तो आपको 4 की कंडीशन में क्या करना है, ला-, उस नंबर के लास्ट के 2 नंबर पकड़ लेने, 2 नंबर पकड़ लेने, 47 से भाग लगा दो, 47 से सिर्फ भाग लगा दो तो 44 बार चला जाएगा। यहाँ पर रिमाइंडर कितना बच जाएगा, यहाँ पर रिमाइंडर आपको 3 मिल जाएगा। ये बातें समझो धीरे धीरे करके, ठीक है।
अब मान लीजिए आठ से भाग लगाना हो इस नंबर को, इस नंबर को आठ से भाग लगाना हो तो क्या करें, सिर्फ और सिर्फ लास्ट के तीन डिजिट आप पकड़ लेंगे, लास्ट के तीन डिजिट आप पकड़ लेंगे, उसमें से रिमाइंडर निकाल लेंगे, पूरा नंबर आपको चेक करने की जरूरत नहीं है। बाकी सोलह के केस में आपको लास्ट के चार नंबर ले लेने हैं, लास्ट के चार नंबर ले लेने हैं। ये बातें समझ रहे हो कि नहीं? उम्मीद है आप बातें समझ रहे हो। फिलहाल अभी यदि हम बात करें तो यहां पर यहाँ पे पच्चीस से भाग दिया गया तो क्या करने वाले हैं, ये बात तो आप जानते हो। अब हम यहाँ के उनतीस से भाग देंगे और उसमें तीस से भाग देंगे, उनतीस से भाग देंगे तो पच्चम, देखिए पच्चीस की कंडीशन में पच्चीस से कम पच्चीस प्लस का चार रिमाइंडर यहाँ से बच जाएगा और पच्चीस से कम पच्चीस पाँच यहाँ से मिल जाएगा। और बीच में काहे का साइन है, बीच में बताओ काहे का साइन है, प्लस का, तो आप प्लस लगा दो तो चार पाँच कितना होता है, नौ होता है। तो इस सवाल का उत्तर कितना आ जाएगा, नौ आ जाएगा, यानी यहाँ से रिमाइंडर कितना मिल जाएगा, नौ मिल जाएगा। बातें समझ रहे होगे नहीं? देखो एक चीज समझ लो, ये बातें हम आपको बार-बार इसलिए पढ़ा रहे हैं, बार-बार इसलिए बता रहे हैं क्योंकि आप कभी मत भूलो। एक बार आपके दिमाग में ये बातें बैठ गईं, आपके जहन में ये बातें उतर गईं, तो फिर आप भुला के भी नहीं भुला पाओगे। इसलिए हम चाहते हैं कि आपको बार-बार वो चीजें आ जाएं, ठीक है, बार-बार वो चीजें पढ़ाई जाएं आपको। चलो अब जैसे ये देखो, ये सवाल को बनाना है, कैसे बनाओगे, यहां से कुछ अच्छे सवाल आपको मिलने वाले हैं। तो ये सवाल है, यदि आप देखो मुझे ग्यारह से भाग लगाना है तो what ever जो भी रिमाइंडर आएगा, लेकिन एक चीज देखो कि ये पूरा पूरा कट रहा है सात बार, यहां से रिमाइंडर जीरो, भाई यहां से कुछ भी रिमाइंडर मिले उससे मतलब नहीं है, लेकिन एक बार यदि रिमाइंडर जीरो मिल जाए तो पूरी कहानी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। यानी इस सवाल का उत्तर क्या चला जाएगा, जीरो। ये बात तो आप समझ रहे होगे, इस तरह का सवाल हमने पिछली क्लास में करवाया भी है। ये बात देखो, यहां से बताओ क्या आएगा कंडीशन, यहां से बताओ प्लीज। देखो ग्यारह का यदि भाग आप तीन सौ डबल, अ, तीन है, इसका मतलब ये नंबर कट जाएगा ग्यारह से, बोलो कट जाएगा ना ग्यारह से। भाई जब आप ग्यारह का भाग तीन सौ इकतीस में लगाओगे तो पूरा कितनी बार जाएगा, गेर तिहाई तैतीस, ये कट गया, और रिमाइंडर बताओ कितना आया, रिमाइंडर कितना आया, यही एक रिमाइंडर बच जाएगा। उसी तरह से यहां पर रिमाइंडर कितना बच जाएगा, यहां से रिमाइंडर कितना आया एक, यहां से रिमाइंडर कितना आएगा दो, यहां से रिमाइंडर कितना आएगा तीन, और बीच में साइन किसका है इंटू का, तो इंटू लगा दो तो कितना आ जाएगा छह, सवाल का उत्तर चला जाएगा। बात आप समझ रहे हो कि नहीं, बात आप समझ रहे हो कि नहीं? यानी कि डबल सेम नंबर यदि डबल डिजिट का है तो वो पूरी तरह से कट जाएगा। एक बार फिर से देखो, एक बार आप फिर से देखो, तीन सौ इकतीस गुणे तीन सौ बत्तीस गुणे तीन सौ तैंतीस, ठीक है, बटे कितना लगा है, बटे ग्यारह। यूपीएसआई का सवाल है ये, यूपीएसआई का ये सवाल है, इसलिए अच्छे से सीखो, एक भी सवाल फालतू का नहीं लिए, ये बात ध्यान रखना। सारे सवाल प्रीवियस ईयर के कलेक्शन के हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिससे हर सवाल आपको कुछ कुछ ना कुछ सीखने को देगा। तो यहां से 11 से यदि हम भाग इसका लगाएंगे तो यहां से कितना आएगा, प्लस वन, बोलो आएगा कि नहीं। यहां से क्या आएगा, प्लस का टू मिलेगा, यहां से कितना आएगा, प्लस का थ्री मिलेगा। अच्छा अब बीच में साइन बताओ किसका है, बीच में साइन इंटू का है, तो जितने भी रिमाइंडर है उनका क्या कर देंगे, इंटू कर देंगे। तो कितना जाएगा, दो तिहाई छह और छह एकम छह, रिमाइंडर कितना चला जाएगा, फाइनल आंसर इसका कितना चला जाएगा, छह चला जाएगा। कोई दिक्कत? चलो अब ये सवाल बताओ, ये देखो यहां पर हमें चार सौ पैंतालीस से भाग देना है, 445 से भाग देना, तो यहां पर पॉजिटिव निगेटिव रिमाइंडर देखेंगे, देखेंगे ना। चलो अब एक बात बताओ, 445 से ये नंबर कितना कम है, कम है ना, 442 तो कम होता है 445 से, 442 445 से कम होता है, कितना कम है ये, तीन कम है, इसलिए माइनस का तीन। ये कितना कम है, दो कम है, इसलिए माइनस का टू। ये कितना ज्यादा है, ज्यादा है, चार ज्यादा है, प्लस का फोर, ठीक है। और ये कितना ज्यादा बच्चे, ये प्लस का तीन, तीन ज्यादा। और इनके बीच में बताओ साइन किसका है, इनके बीच में इंटू इंटू का साइन है ना, तो इंटू लगा दो, इंटू लगा दो, यानी जो रिमाइंडर्स आपने लिए, आपने रिमाइंडर माइनस का तीन लिया है, आपने रिमाइंडर माइनस का टू लिया है, यहाँ से प्लस का फोर लिया है और यहाँ से प्लस का थ्री लिया है। इनके बीच में साइन बताओ किसका, इंटू का, तो हम इंटू लगा देते हैं। प्लस होता तो प्लस लगा देते, माइनस होता तो माइनस लगा देते, ठीक है। तो अब यहाँ से ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, और ये आ जाएगा छः, छः चौक चौबीस, चौबीस तिहाई बहत्तर, बहत्तर बटे चार सौ पैंतालीस। और मैंने आपसे बताया था अंश जब छोटा हो किससे, हर से, हर से छोटा हो अंश, यानी हर बड़ा हो, भैया हर बड़ा हो किससे, अंश से, और अंश कैसा हो, पॉजिटिव हो, तो वही आपका क्या हो जाता है, रिमाइंडर हो जाता है, वही रिमाइंडर हो जाता है, यानी कि बहत्तर ही इसका क्या हो जाएगा, रिमाइंडर हो जाएगा। बात तो समझ रहे हो, बहत्तर ही इसका रिमाइंडर हो जाएगा। अब ये देखो, ये सवाल बताओ जरा फटाफट, पहले तो वीडियो रोको और खुद से करने की कोशिश करो, यहां पर खुद से करने की कोशिश करो। चलो देखो यहां पर छह सौ बहत्तर, एक कम इसलिए माइनस का वन टू, ये ज्यादा है, कितना ज्यादा है, एक ज्यादा है, ये भी ज्यादा है, कितना, चार ज्यादा है, इसलिए इधर। अब इनके बीच में बताओ साइन किसका है, इनके बीच में साइन इनटू का है, तो इसलिए इनटू यूज कर लेंगे, तो इनटू यूज कर लेंगे, यानी minus one into minus two into one into कितना, फोर। तो यहां से माइनस माइनस प्लस, और ये आ जाएगा दो और चाको आठ, यानी कि फर्स्ट आंसर राइट हो जाएगा, दो चाकू आठ, फर्स्ट आंसर राइट हो जाएगा। क्लियर? अब ये देखो जरा फटाफट बनाओ, इसमें देखिए हमें पचास का भाग लेना देना है, किस कितने का भाग देना है, पचास का भाग। तो पचास का यदि भाग देना है तो लास्ट के दो डिजिट देखेंगे, लास्ट के टू डिजिट देख लेते हैं, यानी हमें सिर्फ भाग लगाना है किसमें, सैतालीस इंटू अड़तालीस बटे पचास, बाकी हमें मतलब ही नहीं है, बाकी के नंबर से हमें मतलब ही नहीं है। देखो जीरो की वजह से लास्ट का सिंगल डिजिट देखना पड़ता है। जैसे मान लीजिए किस कोई नंबर लिखा है, भैया जी देखो ये ये नंबर लिखा है, इसमें दस का भाग लगाना है, अब रिमाइंडर पूछा गया तो आप अच्छे से जानते हो इसमें रिमाइंडर कितना आएगा, दो आएगा, क्योंकि एक जीरो है तो रिमाइंडर कितना आएगा, दो आएगा। बात समझ लो कैसे, हम दस का भाग यदि तीन सौ बारह में लगाएं तो देखो दस तिहाई तीस, कितना बचा एक, और यहां से दो, दो कैरी हो गया, दस एक कम दस, रिमाइंडर बताओ कितना आया, सिंगल डिजिट आया। अब यहीं पर हम सौ का भाग लगा दें तो रिमाइंडर बताओ कितना आएगा, अब बताओ रिमाइंडर कितना आएगा, अब रिमाइंडर बारह आ जाएगा। यदि हम यहां पर तीन डिजिट कर दें, तीन, तीन जीरो लगाते तो अब रिमाइंडर कितना आएगा, तीन सौ बारह आएगा। बात नहीं समझे, बात आप नहीं समझे हम क्या कह रहे हैं, हम ये कह रहे हैं जैसे मान लो, मान लो बच्चे, मान लो ये इस तरह का कोई नंबर लिखा है, इसमें दस का भाग लगाना है, अब बताओ रिमाइंडर कितना आएगा, यहां पर रिमाइंडर सिर्फ और सिर्फ कितना आएगा, आठ आएगा। अब यदि हम सौ का भाग लगा दें तो रिमाइंडर कितना आएगा, अठहत्तर आएगा। मान लीजिए हजार का भाग लगा दें तो रिमाइंडर पांच सौ अठहत्तर आएगा, तो रिमाइंडर कितना आएगा, मान लीजिए हजार का भाग लगा दिया तो रिमाइंडर कितना आएगा, लास्ट के तीन डिजिट आएंगे, लास्ट के तीन डिजिट आएंगे क्योंकि तीन जीरो है। मान लीजिए अब हम यहां पर एक जीरो और लगा दें, दस हजार से भाग लगा दें, ठीक है, दस हजार से भाग लगा दें तो कितने इसमें जीरो, एक दो तीन चार जीरो है, तो रिमाइंडर आएंगे लास्ट के चार डिजिट। मान लीजिए पांच लगा दें तो रिमाइंडर पूरा का पूरा यही आ जाएगा। ये बातें समझ लो ना। उसी तरह से पचास एक जीरो की खासियत क्या है कि लास्ट का एक डिजिट, लेकिन पांच की वजह से हमें लास्ट में एक और डिजिट देखना पड़ेगा, तो यानी फाइनली कितने डिजिट देखने पड़ेंगे, दो डिजिट हमें देखने पड़ेंगे। तो सीधे सीधे बस इसमें चेक कर लो, तो पचास से ये नंबर बताओ कितना कम है, पचास से ये नंबर कितना कम है, तीन कम है, पचास से ये नंबर कितना कम है, दो कम है, इंटू लगाया कितना आया, छह आया, और छह बटे पचास, और ये छह बटे पचास आया, छह बटे पचास आया जनाब। बताओ अब छह छोटा है ना पचास से और पॉजिटिव भी है, तो छह इसका क्या चला जाएगा, रिमाइंडर चला जाएगा। छह छोटा है ना किससे, पचास से, तो मैंने अभी आपको बताया कि हर बड़ा हो, अंश छोटा है, और अंश क्या हो, पॉजिटिव हो, अंश क्या हो, पॉजिटिव हो, तो अंश ही यानी न्यूमरेटर ही, न्यूमरेटर ही, ये डिनोमिनेटर, न्यूमरेटर ही हमारा क्या बन जाता है, रिमाइंडर बन जाता है, रिमाइंडर, यही हमारा रिमाइंडर आ जाता है। बहुत ही सरल है, बहुत ही सरल है। अब देखो ये सवाल बताओ फटाफट, ये बताओ फटाफट जनाब। अब एक बात बताओ, यहां से नौ का भाग लगाओगे तो नौ दूनी अठारह, कितना यहां से रिमाइंडर मिलेगा, वन, और अठारह में ये ज्यादा कितना है, माइनस का टू, अठारह में ये ज्यादा कितना है, दो ज्यादा है, प्लस का टू, तो माइनस का आ गया, माइनस का आ गया four, four by nine. Negative remainder नहीं देना है, आंसर फाइनली जो आंसर दिया जाता है वो नेगेटिव रिमाइंडर नहीं होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए। तो पॉजिटिव होने के लिए क्या करें, नौ माइनस चार यानी कितना आ जाएगा, पांच, पांच यानी बी आंसर क्या हो जाएगा इसका, राइट हो जाएगा, बी आंसर इसका राइट हो जाएगा। इसको देखो, बी आंसर राइट हो जाएगा पक्का। 25 से भाग लगाना, अभी हमने आपने देखा कि 5 से भाग लगाना हो, 5 से भाग लगाना हो तो लास्ट का एक डिजिट है ना, और 25 से भाग लगाओ तो लास्ट के दो डिजिट, और यदि 125 से भाग लगा हो तो लास्ट के तीन डिजिट देखते हैं, लास्ट के तीन डिजिट देखते हैं। अच्छा 25 से भाग चला जाए पूरा पूरा, इसके लिए क्या चाहिए? 25 से भाग चला जाए पूरा पूरा, इसके लिए क्या चाहिए? आप अच्छे से जानते हो 25 से भाग होने के लिए या तो लास्ट में 25 हो, या फिर 50 हो, या फिर 75 हो, या फिर 100 हो, है ना, लास्ट के टू डिजिट ये। अब यदि हम आगे बढ़ेंगे तो आ जाएगा 125, आ, मतलब ठीक है। ऐसे आप जानते हो कि आ, मैंने उदाहरण के तौर पे ये चार नंबर लिख रखे हैं, बाकी और चाहो तो लिख सकते हो। 25 का पाड़ा भी खत्म नहीं हुआ, मैंने चार ही नंबर यहाँ पे आपको एग्जाम्पल के तौर पे लिखे हैं कि यदि कोई नंबर 25 से डिविजिबल हो तो उसके लास्ट में क्या होना चाहिए, 25, 50, 75, 100, 125 भी हो सकता है, 150 भी हो सकता है। मैं एग्जाम्पल के तौर पे चार ही नंबर लिए, बात तो समझ रहे होगे, ठीक है। अब आप एक चीज देखो, उदाहरण के तौर पे अभी हमने आपको बताया कि यदि 25 से कोई नंबर डिविजिबल है उसके लिए आपको लास्ट में या तो वो 25 हो, 50 हो, 75 हो, 100 हो, 125 हो, इस तरह से नंबर होने चाहिए। तो यहां आपको सिर्फ 48 देखना है, क्योंकि 25 से यहां पूरा का पूरा ले लेना है, यहाँ उनचास ले लेना, यानी आपको 48 सिर्फ देखना है, तिरपन देखना है, निन्यानवे देखना है और उनचास देखना है, और बटे कितना है 25। यहां तक कोनो दिक्कत, यहां तक कोनो दिक्कत आपको? अब आप देखो ये 25 दूनी 50 कितना कम है, 50 में से, 50 में से कितना कम है, दो कम है, कम है इसलिए निगेटिव रिमाइंडर, ये इसी को बोलते हैं निगेटिव रिमाइंडर। ये 50 से कितना ज्यादा है, ये नंबर ज्यादा है ना, ज्यादा है ना, ये कितना ज्यादा है, तीन ज्यादा है। ये नंबर 100 से कितना कम है, एक कम है इसलिए माइनस। ये नंबर कितना 50 से कम है ना, माइनस वन। देखो जो कम है उसको माइनस वन, जो ज्यादा है उसको प्लस वन, इसी को पॉजिटिव निगेटिव रिमाइंडर बोलते हैं। सिंपल सी बात। अच्छा बीच में क्या लगा है, बीच में इंटू लगा है तो इंटू का साइन लगा दो, बीच में इंटू लगा तो इंटू का साइन लगा दो, तो कितना आ जाएगा, छह, छह आ जाएगा, और sign minus minus plus minus, यानी कि आ जाएगा माइनस का छह बटा पच्चीस। अभी मैंने बताया कि निगेटिव रिमाइंडर नहीं देते, आंसर निगेटिव नहीं देते। ये माइनस का छह आया है, इसको पॉजिटिव कैसे बनाए, पच्चीस से घटा दो कितना, छह। भाई ये निगेटिव आया ना, इसको पॉजिटिव कैसे बनाए, ये निगेटिव आया है, ये नंबर निगेटिव आया है, इसको पॉजिटिव कैसे बनाए, पच्चीस से घटाओ छह, कितना आ जाएगा सोलह, सोलह इसका आंसर जाएगा, सोलह सॉरी उन्नीस, पच्चीस से जब आप छह घटाओगे कितना बचेगा, उन्नीस, छह पच्चीस, उन्नीस आएगा, यानी बी आंसर राइट हो जाएगा। क्लियर? तो आज हम लोगों ने यहां तक देखा, फर्स्ट स्लाइड में सवाल देखे, बेसिक सवाल हम लोगों ने देखे। अब सेकंड क्लास में हम लोग मॉडुलरिटी के question करने वाले हैं, ठीक है। तो ये वीडियो पूरा देखें। Okay, thank you.